दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं देवेश। दोस्तों आज रामनवमी का महान पर्व है, तो आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। साथ में भाई साहब गौर फरमाइए, श्री भगवान राम को भैया जी मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में जाना जाता है, लेकिन वो एक बहुत ही सर्वोत्तम भाई साहब रणनीतिकार भी थे। तो आप बोलेंगे कैसे भैया जी? तो उदाहरण स्वरूप आप ध्यान दीजिए, जब बाली का वध हो गया था तो उसके बाद सुग्रीव को फिर से राजा बनाया गया, लेकिन राजकुमार युवराज किसे बनाया गया? युवराज थे स्वयं अंगद महाराज। इससे क्या हुआ कि जो किष्किंधा का प्रशासन था उनके सामने लीडरशिप क्राइसिस पैदा नहीं हुआ। उनको पता था कि भविष्य में बाली पुत्र अंगद ही राज्यभार संभालेंगे। ये बात आपको छोटी सी लग सकती है कि भैया जी इसमें कौन सी बड़ी बात है, स्वाभाविक है, लेकिन आप जरा अफगानिस्तान का पूरा केस याद कीजिए तो वहां अमेरिका से यही गलती हुई थी। उन्होंने कब्जा कर लिया अफगानिस्तान पे, लेकिन उसके बाद जो लोकल लीडरशिप थी वो उन्हें डेवलप नहीं करी। यहां तक कि जो राजा बनाए वो अमेरिकी वीजा पे थे, उनको अमेरिकी नागरिकता हासिल थी। परिणाम क्या हुआ, अमेरिका जैसे ही पीछे हटा पूरा प्रशासन भरभरा के गिर पड़ा, तालिबान को एक गोली नहीं चलानी पड़ी। पॉइंट ये है कि भैया जी लोकल लीडरशिप को डेवलप करना, प्रशासन में मजबूती बनाए रखना, लोग जो बाली के प्रति वफादार थे वो जो है सुग्रीव के प्रति भी वफादार बने रहे, यह सुनिश्चित सिस्टम में कैसे करना, वो भगवान श्री राम ने हमें सिखाया हुआ है। अमेरिका ने नहीं मानी तो लाखों करोड़ों रुपए बर्बाद करने के बावजूद भी ठेंगा मिला अफगानिस्तान में। इसलिए हमें भैया और किसी से नहीं सीखना, भगवान श्री राम से सीखना है। और चाणक्य महाराज ने भी श्री राम से ही सीखा था, और तभी उन्होंने चंद्रगुप्त को मौर्य साम्राज्य की स्थापना करवाने के लिए इन्हीं सिद्धांतों का पालन किया था भाई साहब, मगध साम्राज्य धनानंद के खिलाफ। तो पॉइंट क्या है कि भैया जी पूजा करना है बेहद आसान, लेकिन कठिन क्या है, प्रेरणा प्राप्त करके। भगवान श्री राम की जो स्ट्रेटजीज हैं उनको हम समय समय पर आपके साथ साझा करते रहेंगे, ये हमारा प्रयास रहेगा भविष्य में भी। अब दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल मजेदार एनालिसिस को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि Germany उतर आया है Rahul Gandhi के पक्ष में, लेकिन यही Germany शांत था जब मोदी जी पर केस चल रहे थे, मोदी जी को टारगेट किया जा रहा है। इनका पाखंड एक बार फिर उजागर करेंगे। उधर Saudi Arabia ने भारतीय सामान पर बैन क्यों लगाया है, क्या घटनाक्रम है, डिस्कस करेंगे।
feni के एक्सपोर्ट को लेकर बहुत बढ़िया कदम उठाया गया है गोवा सरकार के द्वारा। साथ में कल थी भैया जी मंथली एक्सपायरी ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स की, तो पिछले मंथ की एक्सपायरी, तो हमने जो पेपर ट्रेडिंग करी थी उसका लॉजिक और परिणाम दोनों डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। ये घटनाक्रम हमारे स्टूडेंट्स के बेहद काम का रहने वाला है। हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा। आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। साथ में रामनवमी के उपलक्ष्य पे 50% तक का भारी भरकम डिस्काउंट उपलब्ध है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। अब दोस्तों Germany आपको याद तो होगा भैया जी, Germany से अपना देश नहीं संभलता, लेकिन भैया जी Rahul Gandhi के केस का नोट लेने की फुर्सत उन्हें मिल गई। Rahul Gandhi का केस देख रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कि Rahul Gandhi पर केस चल रहा है और इससे हम देखेंगे कि भारत में न्यायिक स्वतंत्रता है कि नहीं है। आपके पूरे देश में चक्का जाम हो रखा है, महंगाई हो रखी है, वो नहीं संभालेंगे। पॉइंट जा है कि ये जो केस है वो Rahul Gandhi और इंडियन कोर्ट के बीच में है भैया जी, इसमें मोदी का कोई लेना देना नहीं है। Rahul Gandhi को जो डिस्क्वालीफाई किया है वो लॉ मोदी ने नहीं बनाए थे, वो Rahul Gandhi की सरकारें जब थी, यूपीए की सरकार थी, कांग्रेस की सरकारें थी, तब बनाए गए कानून हैं। तो भैया जी आप भारत के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप अगर करना भी है तो भैया जी थोड़ा पढ़ लिख लो, ऐसे कैसे। और सबसे बड़ी बात, अगर आपको Rahul Gandhi का सपोर्ट करना ही है तो कायरता क्यों दिखा रहे? आप खुले में आके कहो कि 2024 के चुनाव में आपके कैंडिडेट हैं Rahul Gandhi, Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाओ अभियान चलाना है तो चलाओ, पूरी दुनिया में चलाओ, लेकिन ये फालतू में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, डेमोक्रेसी वगैरह के पीछे छुपकर हमला मत करो। सामने आके बोलो Rahul Gandhi आपके कैंडिडेट हैं, देश में मोदी को हरा नहीं रहे हैं, तो पूरी दुनिया मिलकर अब मोदी पर अटैक कर रही है। और रही बात डेमोक्रेसी की बात, विपक्ष की आवाज दबाई जा रही है अभी, तो आप हमें बताइए कि जब Amit Shah जी को गिरफ्तार किया गया था, जब मोदी से सवाल पूछे जा रहे थे, तब जे लोग विपक्ष में थे या नहीं थे? मतलब जब इनके खिलाफ दमन चक्र चलाया जा रहा था तब वो डेमोक्रेसी का हनन था कि नहीं था? तब आप चुप क्यों थे? मुंह में भैया फेविकॉल का जोड़ लगा हुआ था जो कभी नहीं टूटता। उल्टा भैया इन्होंने तो मोदी को वीजा देने से मना कर दिया था, याद होगा आपको अमेरिका का केस। तो ये इनका पाखंड है भैया जी। इनको भारत में डेमोक्रेसी का डी तभी नजर आएगा जब इनके पक्ष की सरकार सत्ता में होगी। Rahul Gandhi प्रधानमंत्री बन जाए तो ये बहुत बड़े खुश हैं, फिर इनको कोई दिक्कत नहीं। भारत गड्ढे में गिर जाए तो भाई साहब ये बहुत खुश हैं। इसलिए हम कहते हैं भैया जी, भारत की भारत का पूरी दुनिया विरोध कर रही है, मतलब भारत सही रास्ते पे चल रहा है। इसी बीच भैया सऊदी अरब देख लो, इनने भैया भारत पर टेम्पररी बैन लगा दिया है। भारतीय श्रिम्प में कोई तो वायरस पाया गया है, इस वायरस से श्रिम्प मिट जाती है, श्रिम्प नष्ट हो जाती है, मर जाती है, लेकिन ह्यूमन हेल्थ पर, इंसान की जिंदगी पर कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ता। फिर भी उनने बैन लगा दिया है, कोई दिक्कत नहीं। देखो भैया जी, कस्टमर हैं, सबसे लड़ना तो अपन को है नहीं, कस्टमर हैं, बता रहे हैं कि भैया जी आपके में वायरस है और भविष्य में आप सुनिश्चित कीजिए कि आपके श्रिम्प में वायरस नहीं होना चाहिए। तो भैया जी गलती हमारी है अथवा नहीं, वो बात छोड़ो, बड़ी बात यह है वायरस नहीं होना चाहिए, फालतू की क्या को टेंशन पैदा करो। भविष्य में जो भी शिपमेंट जाएं उनकी बढ़िया टेस्टिंग हो, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। तो हमें भैया जी सबसे नहीं लड़ना, यहाँ मामले को बातचीत टेस्टिंग से सुलझाया जा सकता है तो सुलझाइए मस्त भाई साहब। इसी बीच भैया देखो बीबीसी क्या रिपोर्ट दे रहे हैं कि Adani Ambani को भैया जी तोड़ दो। क्यों भैया, क्यों तोड़ दें? बोले इनके कारण महंगाई बढ़ रही है। हमने कहा आंखें फूट रही के, क्या दिक्कत है तुम्हारे, मतलब जियो याद है कि नहीं है, मतलब सब भूल गए। अगर भैया रिलायंस नहीं होता, जियो नहीं होता, तो आज भारत में फोर जी डेटा सिर्फ अमीर लोगों के लिए उपलब्ध होता, आम आदमी फोर जी डेटा का इस्तेमाल नहीं कर पाता। मुकेश भाई ने ही फोर जी डेटा सस्ता किया है। याद होगा थ्री जी कितना महंगा था, इस देश में फोन उठाने तक के पैसे लगते थे। रही बात टाटा की, तो भैया एयर India का केस पता है कि नहीं पता है? आपकी बातें मानकर, इन्हीं लोगों की बातें मानकर नेहरू ने एयर India को कब्जा लिया था। उन्होंने गड्ढा खोदा, मोदी साहब को दस साल लग गए गड्ढा भरते भरते, तब जाके एयर India फिर टाटा को हवाले कर पाए। अब हम एयर India जो है दुनिया भर में हवाई जहाज खरीद रही है, तो इनको यही चीज बुरी लगती है कि भैया एयर India ये तो टैक्स के पेयर को लूटती थी, टैक्स पेयर के पैसे पे पलती थी, आज वो अपने पांव पर खड़ी बन गई, आज वो दुनिया की दिग्गज एयरलाइन बनने जा रही है, उसी से दिक्कत है इनको। भारतीय बिजनेस हाउस, भारतीय कंपनियां दुनिया पे राज करें, इसी से दिक्कत है। तो भैया तोड़ो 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 प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, देख लो आपके सामने। अब भैया बहुत सारे ये कानूनी वकील वकील हैं, जज हैं, वो कह रहे हैं साहब कानून मंत्री ने बहुत बुरा किया, बोले हमें एंटी नेशनल बोल दिया, हम तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का लाभ उठा रहे हैं। ठीक भाई साहब, आप लाभ उठा रहे हो, लेकिन आप इतनी कम, लेकिन आप इतनी पतली खाल के क्यों हो कि नेक में आपको बुरा लग जाता है? आप देखिए भैया जी, सबकी छोड़ दो, आप स्वयं देख लीजिए, आप भी जब बात करते होगे तो आपको क्या बोलते होंगे वो, यार तुम तो मोदी भक्त हो, तुम तो मोदी भक्त, तुम तो बेवकूफ हो, तुम तो अंधभक्त हो।
आप लोगों को, हमें भी भैया सब लोग कहते हो तुम अंधभक्त हो, तुम क्या हो, गोदी मीडिया हो, तुम गोदी मीडिया हो। भगवान श्री राम का, भगवान श्री कृष्ण का, भगवान शिव का कितना मखौल उड़ाया जाता है, टीवी पर कितना अपमान किया जाता है भैया, फिल्मों में कितना मजाक बनाया जाता है। हम तो नहीं बिलबिलाए भाई साहब, हमने तो जवाब दिया ना, तो आप जवाब दो। मतलब इतने कमजोर, इतने दयनीय बनने की कोशिश करते हैं, जबकि इन्होंने भैया इतिहास गवाह है, डेढ़ हजार सालों से हम भारतीयों का, हिंदू समाज का शोषण किया है। इसी बीच भैया देख लीजिए गोवा कितना बढ़िया काम कर रहा है। भैया जी feni दुनिया में बेचनी है तो ग्लोबल एम्बेसीज हैं, उनसे कह रहे हैं भारतीय एम्बेसीज से, राजदूतावास से, भैया जी feni का प्रमोशन करो, क्या फालतू में कोरी पीरी बातें करते रहते हो, भारतीय प्रोडक्ट है, दुनिया में बिकेगा, आप जो है बताओ तो सबको भैया गोवा का feni है। इसलिए हम कहते हैं भैया जी साउथ India के राज्य आगे हैं, क्योंकि यहाँ का नेता अच्छा है भैया। हमारे देश के, हमारे जो उत्तर भारत के मुख्यमंत्री हैं, नेता हैं भैया जी, उनकी तो भैया जी हाथ जोड़े उन लोगों से भैया जी। कभी देख लो आप, अखबार पढ़ लो, आपके घर में आता होगा, हमारे राज्यों के मुख्यमंत्री कभी ऐसे काम करते हैं बताओ? कभी नहीं करते भैया जी। पता नहीं कौन से नशे में चूर हैं, किस चीज में बिजी हैं भैया। वोट आपको दिया है जनता की भलाई के लिए, करके दिखाओ भैया जी। देखो ये कर रहे हैं, सामने है आपके। feni का एक्सपोर्ट होगा, किसको लाभ होगा बताओ आप। अब दोस्तों साथ में मिल के बोलिए जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी। आपने भैया अभी तक नहीं बोला। देखो भैया जी पैसा चाहिए आपको, इन्हीं की कृपा से आएगा, इनकी कृपा नहीं होगी एक फूटी कौड़ी ना तो आप कमा सकते हो ना आप कमा पाओगे। इसलिए भैया मिलके बोलिए जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी, जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी। और इनकी कृपा से पैसा बनता है। देख लो आप, हमने भैया जी पिछले पंद्रह दिन से चर्चा कर रहे हैं कि सोलह आठ सौ का सपोर्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जब तक नहीं टूटेगा, जब तक माता रानी नहीं कहेंगी तब तक हम मानेंगे भी नहीं। दुनिया कहती नहीं टूट जाएगा, पंद्रह हजार आ जाएगा, चौदह हजार आ जाएगा, देख लो आ गया क्या, एक्सपायरी निकल गई, मार्केट वहीं का वहीं है, सिर्फ टाइम पास हुआ है, नारायणी समय गुजरा है। और इस नारायणी समय के गुजरने का लाभ उठाया जाता है थीटा स्कैल्पिंग के माध्यम से। हमारे जो ऑप्शन कोर्स के स्टूडेंट्स हैं उनको हमने पढ़ाया है। हमें नारायणी समय अपने फेवर में चाहिए, भगवान श्री कृष्ण का बनाया समय है, वो हमें अपने फेवर में चाहिए। देखो आप, ये सत्रह हजार तीन सौ का भैया रेजिस्टेंस था, ये भैया सोलह आठ सौ का सपोर्ट था, सत्रह तीन सौ और सोलह नौ सौ का रेंज थी। इस रेंज पे हमने तेईस मार्च पे भैया जी स्प्रेड खड़ा किया था पेपर ट्रेडिंग में। सत्रह तीन सौ का कॉल बेचा था, सोलह नौ सौ का पुट बेचा था।
ये जो कॉल ऑप्शन है ये जीरो हो गया कल और ये जीरो हो गया, और टोटल प्रॉफिट बना भैया साढ़े चार हजार का, वो भी विदाउट एनी टेंशन। क्या हमने मेहनत करी? नहीं नहीं नहीं, अरे घड़ी टिक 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 हमारे फेवर में चल रही थी। ये पेपर ट्रेडिंग करके हमने दिखाई है अपने स्टूडेंट्स को भाई साहब, और ऐसा नहीं कि अभी हो रहा है, ये जो घटनाक्रम है ये 2022 के अंत में ही बता दिया था हमने लोगों को कि भैया जी याद रखिएगा 2023 मार्च में फाइनेंशियल ईयर क्लोजिंग आएगी, थीटा स्कैल्पिंग का मौका आएगा, आपको लाभ उठाना है। तो पॉइंट क्या है कि हमें ये चीज कैसे सीखी भैया जी, क्योंकि हम महालक्ष्मी जी की शरण में बैठे हुए हैं। आप भी समर्पण कर दीजिए, इसी चार्ट से आपका पैसा बनेगा, इसी चार्ट से, और इसी चार्ट पर महालक्ष्मी जी आदेश देती हैं। हमें उनसे आगे नहीं भागना, उनका पीछा नहीं करना, साथ में उंगली पकड़ के चलना है, कदम से कदम मिला के चलना है। पैसा बनेगा, बनेगा, हो ही नहीं सकता कि ना बने, ना बनेगा। महालक्ष्मी जी आपका नहीं भैया जी, जो लोग उनको मानते नहीं है, जानते नहीं है, बस चार्ट पर एनालिसिस करते हैं, महालक्ष्मी जी ने उनका भला कर दिया, तो आपका क्यों नहीं होगा बताओ। इसलिए निश्चिंत रहिए भाई साहब, ये सोलह आठ सौ का सपोर्ट है, ये हमने इसी चैनल पे कब से डिस्कस कर रहे हैं भैया जी। फाइनेंशियल ईयर क्लोज हो रहा है, कब से डिस्कस कर रहे हैं। थाने बैठे भैया जी, बैठे बैठे पैसा बन रहा है। जरूरी है मेहनत करके पैसा कमाया जाए। हम तो कहते हैं अपने स्टूडेंट से, पैसा अगर आपको मेहनत करके कमाना है तो आप शेयर मार्केट में नहीं, मंडी में जाओ, पल्लेदारी करो, वो बेहतर काम है। यहाँ पैसा शांति से बनता है। बनिस्पत आप नारायणी समय को अपने पक्ष में कर लें। समय से लड़ना नहीं है, समय के साथ खेलना है, थीटा स्कैल्पिंग का मजा उठाना है। और दोस्तों ये जो हमने सत्रह तीन सौ का कॉल बेचा, सोलह नौ सौ का पुट बेचा, ये जो स्ट्रेटजी है वो है आचार्य चाणक्य की एडवांस्ड ऑप्शन स्ट्रेटजी। और ये स्ट्रेटजी शेयर मार्केट में सबसे सफल स्ट्रेटजीज में से एक है। तो हमारा जो आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स है उसमें हम इसको कवर करेंगे, निश्चिंत रहिए। कॉल और पुट दोनों बेचना आपको सिखाया हुआ है हमने, लॉजिक भी बताया है। अब दोनों को साथ में बेचना कैसे काम करता है, या इसकी कॉम्प्लेक्सिटीज होती हैं, कैसे इसको फेवर में खड़ा किया जाए अपने, वो सब हम चर्चा करेंगे आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स में। इसलिए हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो चिंता मुक्त रहें, एडवांस्ड कोर्स में ये स्ट्रेटजी हम कवर करेंगे। अब दोस्तों आप में से जो शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं वो फोकस कीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स के ऊपर, क्योंकि इसमें हम सिखाएंगे टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस की दो कलाएं। और शेयर मार्केट में अगर आपको गिरावट में पैसा कमाना है और मार्केट वहीं का वहीं रहे तब भी पैसा बनाना है, जैसा कि हमने अभी बनाया, बिल्कुल वही मार्केट वही रेंज में फंसा रहा और देखो साढ़े चार हजार बन गए। तो वो जो स्ट्रेटजी है वो है आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी, जिसे हमने पढ़ाया है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स के माध्यम से।
जिस कोर्स में आपकी श्रद्धा है, ज्वाइन करने के लिए लिंक मिल जाएगी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, क्लिक कीजिए और ज्वाइन कीजिए। अप टू 50% डिस्काउंट मिल रहा है हमारे तीनों कोर्सेज पे, investor, futures and option course के ऊपर। लाभ उठाइए रामनवमी के महान पर्व पर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम। रामनवमी की एक बार फिर आपको शुभकामनाएं।